ODI world cup की शुरुआत इंग्लैंड की टीम के लिए काफ़ी निराशाजनक रही थी। इंग्लैंड का जो पहला मुकाबला था वो वर्ल्ड कप का ओपनर मुकाबला था न्यूजीलैंड टीम के खिलाफ। इस मुकाबले में न्यूजीलैंड की टीम ने इंग्लैंड की टीम को 9 विकेटों से काफ़ी बुरी तरह हराया था। काफ़ी डोमिनेंटली न्यूजीलैंड ने यहाँ पे जीत पाई थी इंग्लैंड के खिलाफ। अब इस हार का बदला यहाँ पे हार के बाद कमबैक करने के इरादे से उतरेगी इंग्लैंड की टीम अपने दूसरे मुकाबले में, जो उनका होने वाला है बांग्लादेश टीम के साथ 10 अक्टूबर को धर्मशाला में। लेकिन इंग्लैंड की टीम के लिए अभी भी मुसीबतें कम नहीं हो रही है। पहले मुकाबले में हार तो मिली, लेकिन दूसरे मुकाबले के दौरान एक बुरी खबर है कि इंग्लैंड टीम के जो मैच विनर, जो यहाँ पे उनके खिलाड़ी है, स्टार खिलाड़ी ben stokes, वो अभी भी मुकाबले में नहीं खेलते नजर आने वाले दूसरे मुकाबले में भी, क्योंकि ben stokes अभी भी Fit नहीं है। न्यूजीलैंड के खिलाफ जो मुकाबला हुआ था तब भी ben stokes नहीं खेल पाए थे और अब बांग्लादेश के खिलाफ जो मुकाबला होने वाला है तब भी हमें ben stokes खेलते हुए नजर नहीं आने वाले। ये चीज़ इंग्लैंड के कप्तान Jos Buttler ने खुद कंफर्म कर दी है। Jos Buttler ने ben stokes की फिटनेस रिपोर्ट जारी करी है और ये खुद कहा है उन्होंने कि बांग्लादेश के खिलाफ जो मुकाबला होने वाला है उसमें ben stokes नहीं खेल पाएंगे, अभी भी वो अपनी इंजरी से रिकवर कर रहे हैं। Ben stokes ने यहाँ पे अपने वनडे इंटरनेशनल करियर से रिटायरमेंट से यू टर्न लिया था ओडीआई वर्ल्ड कप खेलने के लिए, जो कि भारत में चल रहा है, लेकिन वर्ल्ड कप खेलने का अवसर ही यहाँ पे नहीं मिल पा रहा है ben stokes को। वापसी करने के बाद इंग्लैंड की टीम की यहाँ पे 4 मैचों की ओडीआई सीरीज हुई थी न्यूजीलैंड के साथ और इस ओडीआई सीरीज में ben stokes ने इंग्लैंड के लिए हाईएस्ट इंडिविजुअल स्कोर का रिकॉर्ड खड़ा किया था 182 रन मार के, लेकिन उसके बाद यहाँ पे खेलते हुए नजर ही नहीं आए। वापसी काफ़ी अच्छी की, लेकिन अभी भी अपनी इंजरी के चलते वो Fit नहीं है यहाँ पे और वर्ल्ड कप नहीं खेल पा रहे। पहले मुकाबले में भी नहीं खेलते नजर आए और दूसरे मुकाबले में भी नजर नहीं आने वाले, जो कि कल 10 अक्टूबर को होने वाला है बांग्लादेश के खिलाफ इंग्लैंड का धर्मशाला में। और ben stokes कब वापसी करेंगे ये अभी तक कुछ भी कंफर्म नहीं हुआ है। ben stokes की वापसी के लिए हर कोई इंतजार कर रहा है। होपफुली ben stokes जल्दी से वापसी कर ले, क्योंकि उनकी पारी देखने के लिए हर cricket फैन बेसब्री से इंतजार कर रहा है। लेकिन आपका इस बारे में क्या कहना है मुझे फटफट से कमेंट्स जरूर बताइए। आप देखते Toofan Sports, इसको लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।